चलिए स्टार्ट करेंगे आज की क्लास में हम ये वाला पैटरन दखेंगे आप यहां पर देख पा रहेंगे कि यहां पर कोड कि था जो इस तोरीखें गैने दोल्ब्रलॉप लगते हैं और कोई भी ऐसा pattern जो left align नहीं है, यानि की right align है या center align है जीसे आप देख रहे हैं कि ये right alignment में है, या center alignment में होता है, कोई भी pattern तो उसमें तीम loop लगते हैं, तो बिलकुल सिंपल सा concept है, एक दम याद रखने वाली बाते हैं, अगर लेft align है, तो दो लूप लगेंगे, right alignment है ये तो आप कोई गी ऐसा पैटर्न देख लिए जो लेप्ट लाइन नहीं है तो यह आप देख रहे हैं कि लेप्ट लाइन नहीं है निश्चित से बात है कि यहां पर तीम लूप लगाने का कारण क्या है और किस तरीके से हम लूप को हैड कर सकते हैं तो इसको समझने के लिए हम यहां पर इसको एक डाइग्राम से समझते हैं अगर मान लेजे आपके पास कोई भी एक ऐसा पैटन है जो राइट अलाइन है या सेंटर अलाइन है उसका इस्ट्रक्चर कुछ ऐसा डिजाइन होता है यहां पर आप देख पा रहे हैं कि यह त्यार किया हुआ इस्ट्रक्चर है यहां पर यह जो पैटन दिख रहा है इसको आप कुछ इस तरीके से इमेजिन करना है अगर वो उस लॉजिक को समझना है तो आप यह समझे कि एक बॉक्स है और इस बॉक्स में आपको ऐसा इमेजिन करिए ठीक है तो यह वाला जो पैटन था यह वाला और यह वाला जो पैटन था आपने यह बना रखा है पहले से यह लेफ्ट अलाइन वाला पैटन आपने बना रखा है और यह यह जो पैटन है इसको भी आप ऐसे लेफ्ट अलाइन की तरह इमेजिन कर सकते क्योंकि ये जो लाइन अगर मैं खिचूं ना तो ये left align हो जाएगा इस line को अगर मैं सीधा कर दूँ ऐसा कर दूँ तो जो आपका one है वो ऐसा हो जाएगा one two ऐसा हो जाएगा और one one two three ऐसा हो जाएगा आप देख रहे हैं कि दो left align वाले triangle हमने मिला करके एक राइट अलाइन का ट्रेंगल बनाया है और इसमें ये पहली रो है ये सेकेंड रो है ये थार्ड रो है यानि कि हर रो जो थी जिसमें वन प्रिंट होता था अब उसमें दो चले प्रिंट होगी पहले ब्लैंक स्पेस प्रिंट होगा फिर वन होगा फिर ब्लैंक स्पेस प प्रवकार के लूप चलेंगे, एक blank space के लिए चलेगा और एक number के लिए चलेगा, आप देख रहे हैं कि चार बार blank space फिर एक one, three बार blank space फिर one two ऐसा चल रहा है, clear है, इसलिए इसमें तीन loop लगते हैं, तो loop के structure को आप समझियेगा, कि यहाँ पर जो loop का structure है, कुछ इस तरीके स पूराना लूप का इस्ट्रक्चर को यहां पर हम एक्स्प्लेन करते हैं, इसलिए मैंने यहां पर यह दो कॉलम के लिए दो चीज़े यहां पर बताई थी, जो हमारा थम रूल है वो यह है कि अगर आपके पास राइट अलाइन या सेंटर अलाइन वाले पैटरन है तो तीन सब्स्राइब लूप के लिए है लिए जो सेम टॉसे राइप छला देंगे है यहां पर यहां पर पेष्ट कर देंगे तो column का जो loop है उसको C को C भी रख सकते हैं आप क्योंकि यह pattern यहाँ पर change होते रहता है या फिर इसको C1, C2 कर सकते हैं तो दो column है मैं यहाँ पर C1 कर देता हूँ C1 कर देता हूँ और C1 कर देता हूँ यहां पर मैं कर देता हूं C2, C2 और C2 तो दो कॉलम यहां पर बनाए हैं मैंने यह C1 है और यह C2 है और उसके बाद line change हो रही है तो हमेशा आपको याद रखना है कि जो C1 यानि कि पहला वाला जो loop होगा वो blank space के लिए होगा क्योंकि आप यहां पर देख पा रहे हैं कि जो हमने अभी diagram बनाया था तो पहले blank space वाला जो था वो print हो रहा था then pattern print हो रहा था तो हमेशा जो पहला loop होगा C1 जिसको हमने बनाया है वो blank space वाला होगा clear है तो हम यहां पर अपने code को देखते हैं तो हमने यहां पर तीन loop बनाया यह जो करेगा वो blank space प्रिंट करेगा और यह पहला जो प्रिंट करेगा और यह पैटन प्रिंट करेगा और लाश में भी यार होना है इन दोनों से मिल करके एक row बनेगी अब हमको यह देखना है कि मान लीजे मैं यह वाला pattern print कर रहा हूं तो यहां पर पहले पांच blank space then one star चार blank space यानि कि blank space कम होते जा रहे हैं और star बढ़ते जा रहे हैं तो star बढ़ते जा रहे हैं तो star में तो यह वाला rule लगेगा रो बढ़ते जा रहा है तो कॉलम बढ़ते जा रहा है और ब्लैंक स्पेस कम लग रहा है तो ब्लैंक स्पेस में ये वाला रूल लगेगा तो आपको कुछ नहीं करना है ब्लैंक स्पेस में ये वाला मैंने पहले से लगा रखा है और इस्टार वाले में यह वाला लगाना है देखिए यह पर तीन लूप लगे रो के लिए एक लूप और कॉलम के लिए दो लूप लगे हैं तो अब मैं इसको चुप चुप यहां से कॉपी करता हूँ और ले जाते हैं अपने पीएच्पी के कोड में और हम इसको रिप्लेस कर देते हैं आप देखेंगे मैंने इसको डिलीट कर दिया है और यहां पर मैं इसको रिप्लेस कर देता हूँ रिप्लेस करने के बाद आप यहां पर जो C बनाये थे इसको C1 कर दीजिए और एक और variable आपको बनाना पड़ेगा C2 तो मैंने यहाँ पर C2 भी बना दिया अब बहुत यह सिंपल सा चीज है और code हमारे सामने यहाँ पर आप देख पा रहे है तो code यह दिख रहा है आपको और code में आपके पास तीन ब्लूप लगे हुए है पहला जो है blank space के लिए है दूसरा जो है pattern के लिए है pattern हमने star लिया है यहाँ पर blank space लिया है blank space दिरे दिरे कम हो रहा है 6-R और star दिरे दिरे बढ़ रहा है clear है अब हम इसको save कर देते हैं और अपने compile करने के बाद जब हम इसको run करेंगे तो हमारा ये वाला output अब आने वाला है तो मैं आपर आप देखते हैं इसको run करते हैं अभी फिलाल ये आपका एक चीज है कि blank space को print करने के लिए आपको nbsp print करना होता है इसमें आपको पता है कि html में blank space को count नहीं करता है उसके लिए हमको nbsp लगाना होता है ठीक है nbsp जो है वो blank space होता है otherwise आप कितना भी blank space लगाईए वो blank space को html जो है वो remove कर देता है या हटा देता है तो nbsp जितने बार आप लगाएंगे उतने बार यहाँ पर एक blank space create होता है तो blank space का ये constant है तो अगर आप दूसरी language में कर रहा है जैसे java हो गया c, c++ हो गया तो वहाँ पर आप ऐसा blank space create करेंगे लेकिन कोई भी web technology पर काम कर रहा है जैसे jsp, asp या कुछ टाइप की java script wb script तो वहाँ पर space देने के लिए आपको nbsp का यूज़ करना पड़ेगा अब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि nbsp पूरी तरीके से spacing नहीं दे रहा है font पूरी तरीके से नहीं ले रहा है तो आप दो बार nbsp लगा दीजिए ताकि double spacing आपको मिले तो दो-दो की spacing है क्योंकि इसकी font size बढ़ गई है बट space की font size नहीं बढ़ी है इस तरीके से हमने right alignment के लिए यहाँ पर यह invisible triangle जो blank space का दिख रहा है वो बना हुआ है और यहाँ पर यह वाला जो triangle है वो है तो इस प्रकार से दो triangle हमने बनाए है एक visible था और एक invisible है जो blank space के लिए बना हुआ है clear है अब कुछ नहीं करना है आद अझा आधान में भी 1944 जो cand n na जो चेंज करना है तो यहाँ पर पैटर्ण जो है आभ डेक पा रहे हैं 1 इन को वान जो हंवान वान भी तू णिटू जो जो और परेंघ doctor यह अर्वी एग पर हमको जो पैटन लिखा हुआ है इसको मिला करके कॉलम लिखना है लेकिन कॉलम कौन सा होगा आपका सीवन होगा क्योंकि यह नंबर है इसलिए यहाँ पर सीटू होगा क्लियर है क्योंकि इसको प्रिंट कर रहे हैं हम तो C2 लिखेंगे और यहाँ पर डॉलर लगाएंगे तो देखें यहाँ पर जैसी मैं इसको सेव करता हूँ तो यह आपको इस टाइब का पैटन देगा सेम वैसे ही आप रो लिखेंगे तो आपका यह वाला पैटन मिल जाएगा यह वन वन टू टू प्रकार से हमने यह टोटल नौ पैटन्स देख लिए हैं और नौ पैटन्स को भी आप बहुत ही सिंपल तरीके से कर सकते हैं लौजिक ही होगा अब हम इसे लगे हाथ हम सेंटर अलाइन्मेंट वाले पैटन्स को भी देख लेते हैं